आज हम लोग बात करेंगे साप की खेती के बारे में जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना है क्यूंकि आपने कई तरह के अनाज, फल, सबजी या अन्न कई चीजों के बारे में सुना ही होगा लेकिन साप की खेती के बारे में सायद नहीं आपको सुनने में अजीब लगे लेकिन ये सच है दरसल चीन के गाउं में जहरीले सापों की खेती होती है इस गाउं का नाम है जी सी क्याउ यहां 30 लाग से ज़्यादा जहरीले सापों की भाराइटी पाए जाती है करीब 1000 की आबादी बाले इस गाउं में लगबख हर दूसरे सक्स इस काम से जुड़ा है लेकिन क्यों होती है स्नेक्स की फार्मिंग क्या इन लोगों को साप नहीं काटती किस तरह से पाला जाता है सापों को तो चलिए जानते हैं पूरी कहानी दोस्तो सबसे हरानी की बात ये है कि जिस सापों से इस गाउं की लोगों की है दोस्ती उनके नाम सुनते ही हमारे रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं किंकोब्रा करेज जैसे सापों को लेकर वहां के बच्चे खेलते हैं यही कारन है कि सापों की खेती के लिए ये गाउं पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। इस खेती को सनेक फार्मिंग कहते हैं। इस गाउं में सापों की अलग-अलग प्रजातियों की ब्रीडिंग भी कराए जाती है। यहां किंग कोब्रा और भाई पार ही नहीं अजगर भी पाले जाते हैं लेकिन इन सापों को पालने का मकसद क्या है दोस्तों चीन में साप की मांग सकी भारी डिमान है वहां के लोग साप बिच्चू यहां तक की कोई भी जानवार को खा जाते हैं इसके अलाबा गाउं के ल दोस्तो सबसे मज़ेगी बात यह है यूँ तो वहां के गाउंबाले सापों के साथ बहुत ही आसानी से रहते हैं लेकिन एक साप से उन्हें भी डर लगता है जिसका नाम है फाइप स्टेप्स इसले भी कहते हैं क्योंकि साप के काटने के बाद पांच कदम चलते ही आदमी की मौत हो जाती है तो यहां के लोग साप पालते कैसे हैं मेडिया रिपोर्ट की माने यहां सीसे और लकडी के छोटी छोटे बॉक्सेस में सापों को पाला जाता है और जब साप के बच्चे अंडे से निकल कर कुछ बड़े हो जाते हैं तब इन्हें एक स्थान से दूसरी स् जाती है तो सापों की खेती देखकर आपको कैसा लगा कमेंट करके बताए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्नवाद